हम एक बार में एक जी सोच सकते हैं क्योंकि हमारे सोचने की ताकत बहुत सीमित है वो तो ईश्वर है हम तो पाइपलाइन प्रोसेसिंग में सोचते हैं ना ईश्वर पैरलल प्रोसेसिंग में सोचता है पेरलली कई प्रोसेसिंग चलती रहती है उसके दिमाज में इसलिए वो इश्वर है और हम इश्वर नहीं है इसलिए वो चोक्लेट नहीं खाता है अब खाते हैं बहुत अंतर है उसमें और हमें भाई उसकी ख्षमताइं बहुत अलग हैं कुछ लोग कहते हैं कि इश्वर नहीं है क्योंकि दिखता नहीं है तो उनके जवाब में एक शैर ने बड़े अच्छे बात कही क्या कहा उसने हाँ सरीका ही नहीं शायद उन्हें महसूस करने का जो कहते हैं खुदा है तो नजर आना जरूरी है और जो इश्वर को मानते हैं उनके पस पर्याब तरीके हैं मानने के उनको दिक्कत नहीं है इस बात से कि हम मानते कि नहीं मानते हैं तो इश्वर है तो अच्छा इश्वर है नहीं है इस पर एक प्रसंग ये भी है सोच के देखी इस बात सही है या नहीं है सही है या नहीं तो किसी को पता नहीं हो सकती है या नहीं है यह सोचना है बहुत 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 और खुद को इस रूप में रखता हो कि उसको जानने के लिए छटी या साथवी इंद्री की जरूत हो जो उसने किसी को दी ही नहों। यूं समझें कि आपने खिलोना बनाया एक रोबोट बनाया और आप चाहतें कि रोबोट आपको देखना सके आपने रोबोट को देखने की ख्शमता नहीं दी सुनने के दी टच करने के दी सब ख्शमताइं दे दी उसके अंदर सेंसर्स लगा दी है तक देखने की ख्शमता उसको आखें नकली आखें नहीं दी और एक दिन वो रोबोट बहुत विक्सित होने के बाद कहे यदि मुझे बनाने वाला होता तो फिर मुझे सुना ही देता तच होता और आप मस्कुड़ा रहे हैं वो जैसी आपके पास है आप साइड हो जाते हैं वो टचनी कर पारा आपको वो आपको सुननी पारा है क्योंकि आफशान्त रहते हैं वो आपको केबल देख सकता है और आपने उसको देखने की क्षमता है देही नहीं जान बूचके ताकि वो ना देख सके और ये मुर्ख उचल उचल के बोल रहा है कि ईश्वर नहीं है क्योंकि वो सुनाई निजे रहा है ठीक वैसे हो सकता है कि पांच इंद्रियां ईश्वर को जानने के लिए अपरयाप्त हो छठी इंद्री के ज़रुत हो सिक्स सेंस तो आम तो पर इंट्यूशन को बोल देते हैं कि मैं फ़ी सेंस में नहीं सब्सक्राइब